सबसे बड़े चुनौती जो सरकार के सामने इस समय रहेगी वो रहेगी फिसकल डेफिसिट को कंट्रोल में रखने अगर फिसकल डेफिसिट को भुला भी देना पड़े तो इसके लिए हिचकेचाना नहीं चाहिए क्योंकि इस समय टैक्से सरकार का रेवन्यू कम हुआ है सब जानते हैं खर्च सरकार को करने की जुरूत है तो अगर फालतो खर्च करना भी पड़ता है घाटा होता भी है फिसकल डेफिसिट जिसको हम कहते हैं तो मुझे लग रहा है कुछ समय के लिए उसको जेल जाना चाहिए पूरे विश्व की बड़ी बड़ी अर्थ विवस्ताओं की यही कंडिशन है तो भारत उसमें क्यों exception बनके रह जाए मुझे लग रहा है इस समय अर्थ विवस्ता को पटरी पे लाना जादा बड़ा ध्याय होना चाहिए बजाए इसके के fiscal responsibility या fiscal management पर बहुत जादा ध्यान देने के